आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं पैनासोनिक का एक एलईडी बल्ब। इससे पहले मैंने और भी बहुत सारे एलईडी बल्ब्स की वीडियो बना रखी है ताकि आप अपने अकॉर्डिंग एक बेस्ट बल्ब सेलेक्ट कर सकें। कुछ बल्ब आई कंफर्ट टेक्नोलॉजी के साथ हैं, कुछ बल्ब ब्राइट लाइट के साथ हैं। तो जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है वैसा आप बल्ब लें, इसलिए मैं इन एलईडी बल्ब्स के लिए वीडियो बनाता हूं। और आज ये जो मैं पैनासोनिक का एलईडी बल्ब लाया हूं, इसका मॉडल है किंगलो ओमनी और ये एक 15 वाट का एलईडी बल्ब है। इसके अंदर साढ़े तीन किलो वाट तक की सर्ज प्रोटेक्शन है। तो अगर आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं जहां पे लाइट की फ्लक्चुएशन ज़्यादा होती है तो उस एरिया में ये बल्ब काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करेगा और जल्दी से ख़राब नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर सर्ज प्रोटेक्शन है। इसमें पूरे एक साल की वारंटी मिलती है और इसका कलर कूल डे है। इसकी ल्यूमिनेंस 1380 एलएम है, मगर इसके कंपटीशन में बाकी जो बल्ब्स आते हैं उनकी ल्यूमिनेंस 1400 से 1500 एलएम के बीच में होती है, तो इसकी ल्यूमिनेंस थोड़ी सी कम है। मगर अगर आप कोई ऐसी जगह रहते हैं, मैं फिर कह रहा हूं, जहां पे फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा होती है, उस एरिया के लिए बल्ब बहुत ज़्यादा सूटेबल है क्योंकि इसके अंदर साढ़े तीन किलो वाट तक की सर्ज प्रोटेक्शन है। ये बल्ब 85% तक एनर्जी सेव करता है। इस 15 वाट एलईडी बल्ब की ब्राइटनेस एक 23 वाट सीएफएल के बराबर है और एक 100 वाट जीएलएस बल्ब के बराबर है। ये 100 वोल्ट से लेके 320 वोल्ट तक काम करता है। तो इस बल्ब के लिए अलग से कोई भी स्टेबलाइजर की जरूरत नहीं है। ये हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज पे इक्वली परफॉर्म करता है। इस होल्डर में B22 holder है, तो इंडिया में यूज होने वाले मैक्सिमम होल्डर्स के अंदर ये इजीली फिट हो जाएगा। बस एक चीज का ध्यान रखना है कि इस बल्ब को किसी डिमर के साथ यूज नहीं करना, ना ही किसी क्लोज एनक्लोजर के अंदर इसको यूज करना। इसका बीम एंगल 120 डिग्रीज का है, तो इसके अंदर से लाइट काफी दूर तक स्कैटर होती है। और कंपनी कहती है कि इस बल्ब की लॉन्ग लाइफ है, इसके अंदर कोई भी यूवी और आईआर रेडिएशंस नहीं है, ये इंडोर यूज के लिए है और इसके अंदर कोई मरकुरी का भी यूज नहीं किया गया, तो इस हिसाब से ये बल्ब इको फ्रेंडली भी है। ये बल्ब टू स्टार रेटेड है और इसका एमआरपी दो सौ नब्बे रुपये है, मगर ऑनलाइन एक काफी सस्ते प्राइस पे मिल जाएगा। और अगर आप इसको परचेज करने की सोच रही हैं तो इसका जो बेस्ट Buy Link है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पे क्लिक करके आप इसको बहुत ही सस्ते प्राइस पे परचेज कर सकते हैं। इस बॉक्स के अंदर एक एक पंद्रह वाट का एलईडी बल्ब मिलता है जो कि पॉलीकार्बोनेट अनब्रेकेबल प्लास्टिक से बना हुआ है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो अगर ये बल्ब नीचे भी गिर जाता है तो भी ये बल्ब खराब नहीं होगा। ये बल्ब बाकी सभी एलईडी बल्ब्स की तरह ही देखने को मिलता है। इसके नीचे B22 holder है जो कि मेटल का बना हुआ है, उसके ऊपर ये ओपेक प्लास्टिक है जिसके अंदर इसकी एलईडीज और सर्किट एनक्लोज्ड है और उसके ऊपर एक ट्रांसलूसेंट प्लास्टिक है जहां से लाइट एमिट होती है। इस बल्ब में जो होल्डर अटैच्ड है इसकी क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है क्योंकि इसके ऊपर फिनिशिंग बहुत अच्छी नहीं है, इसके ऊपर ग्लू मार्क्स अलग से नजर आते हैं।
अब एक बारी इस बल्ब को ऑन करके मैं आपको इसकी ब्राइटनेस भी दिखाता हूँ। तो पैनासोनिक के इस एलईडी बल्ब को मैंने यहाँ अपने रूम में लगाया है और आप देख सकते हैं कि ऊपर और कोई भी लाइट नहीं जल रही और इस रूम के अंदर इतनी ब्राइटनेस है कि इस रूम के अंदर कोई भी काम किया जा सकता है। तो इसकी ब्राइटनेस से मुझे कोई भी शिकायत नहीं है, काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस है इस बल्ब की। तो अभी आपने देखा कि इस बल्ब की ब्राइटनेस कितनी ज़्यादा अच्छी है। इस बल्ब का यूज़ करके बारीक काम जो कि पढ़ाई लिखाई का काम है वो भी आराम से करा जा सकता है और रूम में जो डेली रूटीन के काम है वो तो करे ही जा सकते हैं। पूरा रूम काफ़ी अच्छे से ब्राइट हो जाता है इस बल्ब का यूज़ करके। और ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है और इस बल्ब को आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं अगर आपको रूम के अंदर अच्छी ब्राइटनेस चाहिए और अगर आप कोई ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ की लाइट फ्लक्चुएशन काफ़ी ज़्यादा होती है तो उस एरिया के लिए भी ये बल्ब बहुत ज़्यादा सूटेबल है। और ये बल्ब लो वोल्टेज पे भी काम करता है और हाई वोल्टेज पे भी काम करता है। ये बल्ब 100 वाट से लेके 320 वाट तक इक्वली परफॉर्म करता है। और अगर आप इस बल्ब को परचेज करना चाहते हैं तो इसका जो बेस्ट Buy Link है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पे क्लिक करके आप इसको बहुत ही सस्ते प्राइस पे परचेज कर सकते हैं। तो ये थी पैनासोनिक के इस एलईडी बल्ब की वीडियो और मैं ऐसी ही टेक्नोलॉजी और गैजेट से रिलेटेड वीडियोस रेगुलर बनाता रहता हूं। अगर आप भी चाहते हैं ऐसी वीडियोस रेगुलर देखना तो यूट्यूब के ऊपर GlittersInfotech चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल दबाएं ताकि मेरी बनाई वीडियोस की सभी नोटिफिकेशंस मिले आपको सबसे पहले और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो में नई इंफॉर्मेशन या नई गैजेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।